हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे नपुंसकता के बारे में, यानी नामर्दगी के बारे में, या जिनका मामला एकदम ख़त्म हो गया है, कोई या किसी लायक नहीं बचे हैं, साइज नहीं है, टाइमिंग नहीं है, रुकावट नहीं है, सारा मामला एकदम बिगड़ गया है। गलत लोगों के साथ में रह रह के, गलत संगत कर कर के या उल्टे सीधे काम कर कर के मामला एकदम ख़राब हो गया, न्यूट्रल हो गया है। तो ऐसी तमाम समस्याओं को ठीक करने के लिए और नामर्द को मर्द बनाने के लिए, नपुंसकता को दूर करने के लिए जो नुस्खा आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ बहुत ही कमाल का है, बहुत ही गजब का है। तो सिंपली दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इसी टॉपिक की वीडियो हमेशा अपलोड किए जाते हैं। बहुत से लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि सर कोई अच्छा सा नुस्खा बताओ जिसको मैं यूज करके अपनी इन समस्याओं से छुटकारा पा जाऊँ, मेरा अच्छा खासा साइज़ हो जाए, नसें जो ब्लॉक है उसके अंदर से गंदा पानी निकल जाए, अच्छा खासा साइज़ मिल जाए, और कुछ खाने वाली भी मेडिसिन बताओ जिससे हमारी जो है ताकत बढ़ जाए, सेक्स बढ़ जाए, सेक्स एक्टिविटी बढ़ जाए, स्टेमिना ग्रोथ हो जाए, टेस्टोस्टेरोन बूस्ट हो जाए और अच्छा खासा हमें बैकअप मिल सके। तो सिंपली दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही बेहतरीन टॉपिक पे है और जो मैं नुस्खा बताने जा रहा हूँ दोस्तों, बहुत ही मेहनत लगा मुझे इस नुस्खे को निकालने के लिए, जो मैं नुस्खा आप लोगों को मैं आज बताऊँगा। तो सिंपली दोस्तों ये वीडियो कुछ थोड़ा बड़ा हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर मैं आपको टकोर का भाई कुछ टकोर करने का भी तरीका बताऊंगा और उसके साथ साथ मैं आपको क्या क्या चीज़ यूज करना है, कौन सा नुस्खा बनाना है, कैसे खाना है, मैं आपको ये भी बताऊंगा। वीडियो कुछ लंबा हो जाएगा तो आपको प्रॉपर जब ही समझ में आएगा जब आप प्रॉपर वीडियो को देखोगे, स्किप नहीं करोगे तो, नहीं तो फिर आपको वीडियो समझ में आने वाला नहीं है। या फिर आपके पास जब टाइम होगा तब आप वापस से वीडियो को देख लीजिएगा, लेकिन स्किप करके वीडियो को ज़रा भी मत देखना, नहीं तो फिर आपके समझ में नहीं आएगा। सिंपली दोस्तों क्या होता है कि पेनिस की जो बारीक बारीक नसें होती हैं, नसों के अंदर जब पानी का सर्कुलेशन आ जाता है, यानी पानी भर जाता है, खून का सर्कुलेशन नहीं जा पाता है, तो वो चीज़ें ऑटोमेटिक धीरे धीरे सुन्नपन होने लगती हैं, अंदर को सिकुड़ने लगती हैं, बटुरने लगती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ तक खून का प्रेशर नहीं जाता है और जब तक खून का प्रेशर नहीं जाता है तब तक वो चीज़ें ना फूलेगी, ना बढ़ेगी, ना मोटी होगी, ना तनाव आएगा, ना कुछ आएगा। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा कारण होता है कि खून का जो प्रवाह होता है, यानी खून का जो बहाव होता है वो पेनिस के आगे हिस्से तक नहीं जाता है, बीच में से लौट आता है या पूरे पे नहीं जाता है, एकदम थोड़े से अंदर जाके वापस आ जाता है। तो ये बहुत सारी समस्या होती है। और बहुत से ऐसे लोग होते हैं कि नसें मर जाती हैं, यानी बहुत सारी नसें जो है गंदे पानी की वजह से ख़राब हो जाती हैं, खून का सर्कुलेशन जहाँ जहाँ पे नहीं गया नसें चिपक जाती हैं और चमड़ी मोटी हो जाती है और उनका जो है मामला धीरे धीरे न्यूट्रल होने लगता है। ठीक है, तो ऐसी तमाम समस्याओं के लिए देखो, आपका पेनिस का सबसे पहले क्या होता है, जब आपको पेनिस की समस्या होती है, पेनिस की प्रॉब्लम्स होती है, तो वो धीरे धीरे क्या होता है कि पहले हल्का सा लूजनेस होता है। अगर आपके अंदर ये समस्याएं होने लगती हैं कि नसों ब्लॉक होने लगी हैं, खून का सर्कुलेशन नहीं जाता है, पहले वो धीरे धीरे उसके अंदर कड़कपन टूटने लगता है और फिर वो एक साइड झुकने लगता है, या लेफ्ट या राइट में, ठीक है। और फिर धीरे धीरे क्या होता है कि जैसे जैसे उसका जो सर्कुलेशन है खून का बराबर से पेनिस में नहीं जाता, तो धीरे धीरे फिर वो खींचता रहता है, बटोरता रहता है और धीरे धीरे वो फिर अंदर को दबने लगता है, ठीक है। तो ये समस्या होती है। और इसी के साथ साथ क्या होता है, फिर टाइमिंग नहीं, रुकावट नहीं, वीर एकदम पानी के तरीके से जाते ही मामला ख़त्म, किसी को देखा किसी को छुआ तो कहानी ख़त्म, बेड पे अच्छा परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं कर पाते और पार्टनर को बराबर से सेटिस्फाई नहीं कर पाते। यानी ये कह लीजिए कि जिनका मामला एकदम ख़त्म है, कोई लायक नहीं बचा, तो उनके लिए नुस्खा एकदम रामबाण है। अगर वो इस नुस्खों को बना के यूज कर लेंगे तो लाइफ में फिर उनको किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम चलते हैं टकोर के ऊपर। पहले आपको टकोर कैसे बनाना है, कैसे यूज करना है, फिर हम खाने वाली मेडिसिन के ऊपर चलते हैं कि उसको कैसे बनाना है और कैसे यूज करना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं टकोर के नुस्खे पे कि इसको आपको कैसे बनाना है। तो सिंपली दोस्तों, नसों को खोलने के लिए, नसों के अंदर से गंदा पानी निकालने के लिए, खून के सर्कुलेशन को तेज़ करने के लिए, लास्ट एंगल के वाल को तोड़ने के लिए, अच्छा खासा साइज के लिए, अच्छा खासा मोटाई के लिए और अच्छा खासा स्टेमिना के लिए, अच्छा खासा कड़कपन के लिए आपको सबसे पहले करना है टकोर। अब टकोर करने के लिए आपको सबसे पहले पंसारी की दुकान से आपको जो जो चीज़ परचेस करके लेके आना है वो आप देख लीजिए। सबसे पहले आपको लेना है समंदर फेन। समंदर फेन आपको लेना है 10 ग्राम, बीर बाहुटी 10 ग्राम, खरातीन 10 ग्राम, खरातीन यानी केचुआ, सूखा हुआ केचुआ, ये आपको लेना है 10 ग्राम। असगंध नागोरी आपको लेना है 10 ग्राम, <clears throat> भुना हुआ चना, भुना हुआ चना आपको लेना है 10 ग्राम। और रोगन गुल आपको खुले में मिल जाए तो 100 ग्राम ले लीजिए, या पैक में मिल जाए 100 ml का तो वो आपको ले लीजिएगा रोगन गुल, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें आपको सबसे पहले एकत्र करना है। ये जो मेडिसिन है, यानी जो आप दवा बनाओगे, ये आपके पेनिस के लिए है। पेनिस की पूरी गंदगी को निकाल फेंकेगा, खून के सर्कुलेशन को हाई करेगा, ब्लॉक नसों को खोलेगा, चिपकी हुई जो नसें हैं उनको खोलेगा, आपकी जो चमड़ी हाथ मार मार के जो मोटी हो गई है, नसें सब दब गई हैं, उनके अंदर जान पैदा करेगा, चमड़ी को उतार फेंकेगा, यानी चमड़ी जो आपकी सख्त हो गई है, टाइट हो चुकी है, उसको खोल के निकाल, उसको जो है ढीला करेगा, आपके चमड़ी को एकदम मुलायम करेगा। जब आपकी चमड़ी मुलायम होगी तभी आपके नसें फूलेंगी, जब नस फूलेगी तभी आपका साइज आएगा, तभी आपका पूरा मामला सेटल होगा, यानी तभी आपका पूरी समस्या जड़ से ख़त्म होगी। तो ये है सबसे पहले आपको टकोर करना है। अब टकोर कैसे करना है, सबसे पहले आपको लेके आना है समंदर फेन, बीर बहुटी और खरातीन, ठीक है, असगन नागोरी, भुना चना। ये यहाँ तक भुना चना से लेके समंदर फेन तक, इनको सबको पहले आपको ले लेना है।
और इसको बारीक बारीक टुकड़े, यानी इसको ना ही पाउडर करना है, पाउडर बिल्कुल नहीं करना है। ये कह लीजिए कि उड़द की दाल कितने कितने टुकड़े, इसको ये गेहूं कितने कितने जो होते हैं ना, गेहूं कितने कितने के पूरे टुकड़े कर देना है, इसको फोड़ देना है, किससे भी फोड़ दो इसको, बारीक बारीक चूरा टाइप का करना है इन सारी चीज़ों को। अब करना क्या है कि कोई एक कटोरी ले लो, सबसे पहले स्टील की हो या एल्युमिनियम की हो, जो भी हो, एक कटोरी ले लो और उस कटोरी के अंदर सबसे पहले तेल डाल दो आप। ये अपना रोगन गुल जो आपका 100 ग्राम है इसको डाल दो और इसी के अंदर इसको उठा के पूरा उसी के अंदर डाल दो। उसी तेल के अंदर ये समंदर फेन, बीर बाहुटी, खरातीन, असगन नागोरी, भुना हुआ चना, भुना हुआ चना जो हम लोग खाते हैं ना, उसको भी इसी में इंक्लूड करना है। तो भुना हुआ चना, असगन नागोरी, खरातीन, बीर बाहुटी, समंदर फेन, इनको सबको रोगन गुल के अंदर डाल के और एक वाटी में, कटोरी में, और उसको एक साइड में रख देना है। 24 घंटे तक आपको इसी तरीके से रखे देना है। 24 घंटे तक उसके अंदर आपको कुछ नहीं करना। 24 घंटे के बाद जब इसको रखे हुए 24 घंटे पूरे हो जाएं, तब उसको आपको ज़रूरत के हिसाब से आपको इसको दोनों टाइम लगाना है, ठीक है। आप कैसे लगाना है, जब ये आपको भिगा देना है, नहीं 24 घंटे तक इसको भिगा देना है। जब 24 घंटा पूरा हो जाए फिर उसको आपको सुबह और शाम लगाना है। अब लगाने से पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने पेनिस को अच्छे से धुल लेना है, पानी से धुल लो, ठीक है, धुल लेना है और उसके बाद में पानी वगैरह पोंछ लो। फिर जो आपकी कटोरी है उसको गुनगुना करो, गर्म करो उसको, और इतना गर्म करो जितना आपको बर्दाश्त हो। फिर जब वो गर्म हो जाए, आपका जो तेल और जड़ी बूटी जो आपने डाल के रखा है, जब वो गर्म हो जाए उसको उतार लो और फिर उसको जितना आपको गर्म बर्दाश्त हो उतना आपको बस उस कटोरी से इस तरीके से बोर बोर के और इस तरीके से लगाता रहना। ये चारों तरफ से आगे पीछे ऊंचे नीचे सब अच्छे से कुछ इस तरीके से ऐसे इस तरीके से मसाज करना है, ठीक है। ये दोनों साइड, चारों साइड में आपको लेना है। उसमें इस तेल में ये आपको नहीं देखना है कि मुझे 3 बूंद लेना है, 8 बूंद लेना है या 4 बूंद लेना है, ज़्यादा लेना है आपको और अच्छे से, यानी एकदम लगे कि हाँ किसी के ऊपर अच्छा तेल लगाया जाता है उस तरीके से एकदम खूब अच्छे से इसको लगाना है। ठीक इसी तरीके से शाम में यूज करना है और ठीक इसी तरीके से आपको सुबह में भी यूज करना है। उस कटोरी को गर्म करना है, जो ये आपका मिश्रण है यानी जो आपका मिक्सचर है इसको आपको गर्म करना है। ना ही इसमें से आपको किसी जड़ी बूटी को निकाल को फेंकना है, ना ही इसको छानना है, कुछ नहीं करना है। इसको प्रॉपर इसी तरीके से करना है सुबह शाम, ठीक है। हल्का गुनगुना करना, लगाना है। और कितने दिन इसको लगाना है, मात्र 14 दिन, सिर्फ और सिर्फ 14 दिन इसको आपको लगाना है, ठीक है। 14 दिन, 14 दिन इसको आपको यूज करना है। 14 दिन, 14 दिन के अंदर जो आपकी बंद नसें हैं, यानी जितनी भी कह लीजिए कि पेनिस की समस्याएं हैं, सब एकदम जड़ से ख़त्म।
ठीक है। आपको अच्छा खासा साइज मिल जाएगा, सब कुछ जाएगा। इसको आपको प्रॉपर 14 दिन तक यूज करना है, ठीक है। अब इसी के साथ में आपको जो खाने वाली दवा है उसको भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि भाई ये तो आपकी बाहरी तरफ से हो गया, और जो अंदरूनी प्रॉब्लम्स है खून के सर्कुलेशन को तेज़ करने के लिए, टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने के लिए, वीर को गाढ़ा करने के लिए, सेक्स एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, क्योंकि जब तक टेस्टोस्टेरोन बूस्ट नहीं होगा, सेक्स एक्टिविटी उठेगा नहीं, जगेगा नहीं, तो उसके अंदर स्टैंडिंग आएगा नहीं, और जब तक स्टैंडिंग नहीं आएगा तब तक इसके अंदर कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, क्योंकि ये अपना काम करेगा, आपके नसों को खोलेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन जब तक उसको आप नहीं खाओगे जो अंदर से काम करेगा तब तक प्रॉपर रिजल्ट नहीं आएगा। तो इसको आपको 14 दिन यूज करना है, दोनों टाइम यूज करना है। हाँ, इसके यूज के दौरान मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जो चीज़ मैं आप बताने जा रहा हूँ इसको देखो, हर कोई इसको फॉलो करे। देखो कोई भी हो, जो नीचे के बाल होते हैं मिनिमम 20-25 दिन के अंदर ही उसको उतार दिया करें, और जिनको एकदम नपुंसकता का शिकार है, जिनकी एकदम पेनिस छोटा है बच्चे से, तो वो हफ्ते में, हर हफ्ते में उसको छील दें। नीचे का बाल जो है हर हफ्ते छील दिया करें, तो उससे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है आपके सेक्सुअल लाइफ में। तो मैं तो यही कहूँगा कि जिनको ये समस्या है, जो ये करेंगे, इसको बना के लगाएंगे, तो वो सबसे पहले अपने बाल को छील दें नीचे के, ठीक है। नीचे के बाल को साफ़ करें, फिर इसको यूज करें, और हर हफ्ते अपने बाल को साफ़ करते रहें, ठीक है। और कोई भी हो जो भी देख रहा हो वीडियो को, अगर उसको सेक्सुअल लाइफ को, अपने सेक्सुअल लाइफ को लंबे समय तक लेके जाना है या लंबे समय तक अपने लाइफ को एंजॉयमेंट करना है, तो ये सही छोटी छोटी चीज़ें हैं। बगल के बाल हो गए, नीचे के बाल हो गए, इनको प्रॉपर टाइम से पहले छील दिया करो। यदि इतने इतने बगल के बाल हो जाए तो इनको छिला दिया करो, इससे भी बहुत सारे नुकसान होते हैं। नीचे के बाल भी थोड़े बड़े हो जाए तो उसको भी आप निकाल दिया करो, क्योंकि उससे भी बहुत सारे नुकसान होते हैं। वो आपके खून को जब ज़्यादा मोटे हो जाते हैं तो फिर आपके जो है जो नसों के जो खून होते हैं ना, इनको भी खींचना चालू कर देते हैं, तो नुकसान सबसे है। तो टाइम टू टाइम इसको भी छीला करो, टाइम टू टाइम इसको भी छीला करो, लेकिन जिसको ये यूज करना है वो हर हफ्ते जो है इसको साफ़ किया करे, ठीक है। तो इसको आपको मैंने बता दिया कि कैसे इसको बनाना है। इसको आपको गर्म से यानी सिकाई करना है, एक हिसाब से कह लीजिए टकोर करना है। तो टकोर आपको इसी तरीके से करना है कि इसको पर डे गर्म करना है दोनों टाइम, और गर्म करने के बाद में इसको लगाना है। पेनिस को पहले धुल लेना है, फिर कपड़े से साफ़ कर लेना है, फिर इसको दोनों टाइम अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये आपकी पेनिस के लिए हो गया। अब इसके साथ में आपको क्या क्या चीज़ यूज करना है, यानी खाने वाला भी आपको बता देता हूँ। तो सिंपली दोस्तों, अब टकोर के साथ में आपको सबसे पहले तो टकोर करना ही करना है। अब उसी के साथ में आपको खाना क्या चीज़ है, कौन सा नुस्खा बनाना है, उसको यूज करना है। देखो जो नुस्खा आपको बनाना है मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। सबसे पहले आपको मगज चिलगोजा, मगज चिलगोजा, मगज आता है चिलगोजा आपको पता होगा, तो चिलगोजे का मगज, ठीक है। मगज चिलगोजा आपको लेना है 10 ग्राम, दाना खसखस, दाना खसखस आपको लेना है 10 ग्राम, मूसली सफ़ेद आपको लेना है 10 ग्राम, काली मूसली 10 ग्राम, सालम पंजा 10 ग्राम, खुलंजान 10 ग्राम, लौंग 10 ग्राम, जावित्री 10 ग्राम, ताल मखाना 10 ग्राम, बीजबंद 10 ग्राम, ब्रह्मी 10 ग्राम, दालचीनी 10 ग्राम और शहद 500 ग्राम, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी, जहाँ पर जड़ी बूटियाँ वगैरह मिलती हैं, ठीक है, आराम से आपको मिल जाएगा, ठीक है।
यानी इतनी सारी चीज़ें आपको परचेस करना है। सबसे पहले तो मैंने टकोर का नुस्खा आपको बता दिया है, उससे आपको सेकाई करना है दोनों टाइम, हल्का सा गुनगुना करके, ठीक है। और इसको आपको यूज करना है, खाना है इसको बना के, ठीक है। तो इतनी सारी जड़ी बूटियों को आपको सबसे पहले परचेस करना है। ये मगज, चिलगोजा, दाना, खसखस, सफ़ेद मुसली, काली मुसली, सालम पंजा, खुलंजान, लौंग, जावित्री, ताल मखाना, बीजबंद, ब्रह्मी, दालचीनी, शहद, इतनी सारी चीज़ें आपको परचेस करके लेके आना है। शहद को अलग करना है, सबसे पहले शहद को अलग करना है। और ये बीजबंद, ब्रह्मी, दालचीनी, ये सारी जड़ी बूटी और ये जो जो मगजात हैं यानी मेवा जो है इसके अंदर चिलगोजा और खसखस, सबको एक में करके और अच्छे से पाउडर तैयार करना है आपको। किससे भी पाउडर तैयार करो, बस इसका आपको पाउडर रेडी करना है, ठीक है। जब पाउडर रेडी हो जाए, पूरी जड़ी बूटी और मगज, चिलगोजा और खसखस सब मिला के पूरी जड़ी बूटी पहले अच्छे से साफ़ कर लेना कि कुछ कचड़े वगैरह हो तो उसको निकाल के फेंक देना। फिर उसको अच्छे से साफ़ करके पाउडर तैयार करना। जब पाउडर रेडी हो जाए तब किसी हांडी में या किसी बर्तन में सबसे पहले शहद को डालना है, आधा किलो, ये 500 ग्राम आपको जो शहद है उसको पहले डालना है। और इसको हल्की आंच पे एक जोश आ जाए, यानी सिर्फ उबाल आने भर हो, बस उसको उतार लेना है। और इस सारे पाउडर को उसी के अंदर मिक्स कर देना है, अच्छे से मिला देना है, ठीक है। जब ये मिल जाए, ठंडा हो जाए, तो उसको किसी कांच के बाटली में, तो फिर उसको किसी कांच के बर्तन में किधर भी भर के रख लो, प्लास्टिक डिब्बे वगैरह में। इसी को आपको दोनों टाइम सुबह शाम एक एक चम्मच, हल्का नाश्ता करने के बाद में एक एक चम्मच सुबह शाम दूध या पानी के साथ यूज करना है। इसके यूज के दौरान आपको खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना है, गर्म चीज़ों से परहेज़ करना है, जैसे खट्टी चीज़ें नींबू है, इमली है, अचार है, गोलगप्पे, पानी पूरी, इनसे परहेज़ करना है। गर्म चीज़ें जैसे मटन चिकन है, अंडा है, मछली है, इनसे आपको परहेज़ करना है। ज़्यादा गर्म वाली मसाले वाली आइटमों से परहेज़ करना है। इतनी सारी चीज़ों को आपको परहेज़ करना है। गर्म चीज़ों से परहेज़ करना है, मसाले वाली चीज़ों से परहेज़ करना है, खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना है। खाने में फल फ्रूट का सेवन ज़्यादा करो, हरी साग सब्जी का सेवन ज़्यादा करो और फल फ्रूट भी यूज, और इसको आपको यूज करना है। इसको आप जब बना लोगे तो ये आपका कुछ 2 महीने चलेगा ये, तो इसको आपको प्रॉपर 2 महीने तक यूज करना है। यानी देखो आपकी जो नसों की जो गंदगी थी, नसों की जो समस्याएं थी, ये कह लीजिए, या नसें एकदम मर चुकी थी, पूरा सिस्टम आपका पेनिस का बेकार था, ठीक है, वो आपका टकोर पूरा सिस्टम ला के दे देगा। इसको आप खाओगे और उसको लगाओगे, उससे उसको लगाओगे और इसको खाओगे ना, आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट आएगा। लेकिन इसको आपको प्रॉपर 2 महीने यूज करना है, क्योंकि देखो जो अंदर की कमी होती है ना, वो काफ़ी टाइम तक रिकवर होने में उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो जब आप इसको प्रॉपर एक एक चम्मच सुबह शाम यूज करते रहोगे और उससे 14 दिन तक आप जब सेकाई कर लोगे, तो जब सेकाई हो जाएगा, जब आपकी नसें खुल जाएंगी, खून का सर्कुलेशन अंदर जाने लगेगा, सारा सिस्टम आपका जब ठीक हो जाएगा, पहले से बेहतर हो जाएगा। और इसको जब आप यूज करते रहोगे तब इसके यूज के दौरान आपको महसूस होगा कि अब मेरी साइज़ जो है अच्छी खासी पहले से इम्प्रूव हो रही है, पहले से इसके अंदर कड़कपन आ रहा है, पहले से इसके अंदर इरेक्शन ज़्यादा आ रहा है, पहले से इसके अंदर कड़कपन बहुत ज़्यादा हो रहा है। पहले जिधर चाहो उधर मुड़ जाता था, अब इसके अंदर ऐसा सिस्टम नहीं है।
और जब आप इसको प्रॉपर यूज करते रहोगे तो आपका वीर गाढ़ा हो जाएगा, टेस्टोस्टेरोन बूस्ट रहेंगे, हार्मोन्स डेवलप हो जाएंगे, सेक्स एक्टिविटी ग्रोथ हो जाएगा, मर्दानगी एकदम ये कह लीजिए कि मर्दाना ताकत आपको मिल जाएगा, नपुंसकता एकदम ख़त्म हो जाएगा, नामर्दी एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बहुत सारी समस्याओं को मेंटेन करके आपको ये फिट करेगा। टकोर आपके पेनिस की समस्याओं को ठीक करेगा, बाकी के ये नसों को खोलेगा, खून के सर्कुलेशन को तेज़ करेगा, फिर आपके वीर को गाढ़ा करेगा, टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करेगा, हार्मोन्स को डेवलप करेगा, सेक्स एक्टिविटी को बढ़ाएगा, बहुत सारी समस्याओं को ये जड़ से ख़त्म करेगा। बस जो चीज़ मैंने आपको बताया इसका परहेज करना है, जैसा मैंने बताया उसी तरीके से इसको बनाना है, जैसा मैंने बताया उसी तरीके से आपको खाना है, और जैसा मैंने टकोर करने को बताया उस तरीके से उसको बनाना है, उसी तरीके से उसको लगाना है, ठीक है। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है नपुंसकता को जड़ से ख़त्म करने के लिए, नामर्दी को जड़ से हटाने के लिए, ये कह लीजिए कि मरे हुए को ज़िंदा करने के लिए नुस्खा बहुत ही कामयाब है और बहुत ही कारगर है। तो जो भी उसको बना के यूज करना चाहता है आराम से इसको बना के यूज कर सकता है, इसका कोई भी नुकसान नहीं है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। हाँ, जो चीज़ आपको लेना है अच्छी चीज़ लेना है, ओरिजिनल चीज़ परचेस करना है। ये नहीं कि आपने ये नुस्खा बना लिया तो उसको जहाँ भी लो उससे बोल दो भाई कि हमें अच्छी चीज़ देना, ओरिजिनल चीज़ देना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जड़ी बूटी है, बहुत से लोग नहीं जान पाते हैं, जिनके साथ में लोग खेला खेल जाते हैं। तो आप उनके साथ जाओ जिनको मालूमात हो उनके साथ जाओ, लेकिन आप इसको परचेस करो, बनाओ। बहुत से लोग हैं जो इन सारी समस्याओं को किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं, किसी को बताते नहीं हैं, और फिर धीरे धीरे उनको ये समस्या बहुत जब बढ़ जाती है, फिर बाद में जब पता चलता है, और पता भी कब चलता है, जब शादी के 2-4 महीने बचते हैं या 1 महीना बचा है, तब पता चलता है कि इसको तो ये समस्या है, ये प्रॉब्लम्स है। तो इसको ऐसे लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है जिनको जो किसी से कहना नहीं चाहते हैं, चुपचाप बना के यूज करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत बेस्ट है। आराम से इसको बना के यूज कर सकते हैं। इसी के साथ में हमारा Napunsakta kit है, Penish kit है, Golden kit है, उनमें से अगर आपको कोई चीज़ परचेस करना है, बनवाना है, तो हमने डिस्क्रिप्शन में मैंने वीडियो का लिंक दे रखा है, उसको भी आप देख सकते हैं। अगर उनमें से आपको कोई चीज़ बनवाना है, मंगवाना है, तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट करके वो चीज़ मंगवा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन चीज़ वो भी है। हमारे जो किट होते हैं टाइमिंग के लिए, पेनिस के लिए, बहुत सारी समस्याओं को मेंटेन करने के लिए, तो उसको अगर आपको मंगाना है तो भी आप आसानी से देख के मंगा सकते हो। और अगर आप इसको बनाना चाहते हो तो आप इसको बना सकते हो, इसका कोई भी वो नहीं है। तो I hope दोस्तों की वीडियो को पसंद होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।